मेरे प्रिय भाइयों बहनों, परमेश्वर के पवित्र नाम की महिमा हो। वापस आपके लिए परमेश्वर की स्तुति करता हूँ। Jesus meets YouTube family, GPS Robinson Facebook में जितने परिवार हैं, मेरे भाई बहनें परिवारें हैं, सभी लोगों को परमेश्वर के नाम के द्वारा आपकी स्तुति करता हूँ। Praise God. आज के दिन परमेश्वर की आत्मा के साथ हर दिन इस संदेश के द्वारा परमेश्वर जो आपको आश्चर्यजनक भविष्यवाणी का वचन आपको देने वाला है, मैं आप, आपके लिए पढ़ता हूं। आप भी बाइबल खोलकर उसे पढ़ें, उस वचन को पकड़कर प्रार्थना करें और अद्भुतों को परमेश्वर से प्राप्त करें। परमेश्वर की स्तुति हो। प्रेरितों के काम तेरहवां अध्याय और बावनवां वचन। और चेले आनंद से और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते रहे, और चेलों के अंदर आनंद पवित्र आत्मा के द्वारा परिपूर्ण होते रहे। देखिए, आज मनुष्य को आनंद की जरूरत है, एक परिवार को आनंद की जरूरत है। कहते हैं कि आनंद ही नहीं है। कहते हैं कि मेरे पास जो भी आनंद था सब शैतान चुरा कर ले गया, मेरे पास जो शांति था वह चुरा ले गया। ऐसा आप बहुत ही वेदना के साथ, बहुत ही टूटे हुए हृदय के साथ कह सकते हैं कि मैं आनंद से नहीं रह पा रहा, मानसिक स्तर मेरा बिगड़ गया है, शारीरिक रूप से बिगड़ गया हूँ, आर्थिक रूप से बिगड़ गया हूँ, धंधे में बिगड़ गया हूँ, और सेवकाई के पथों में बहुत ही बुरी तरह से मेरी हालत है। ऐसे कहने वाले लोगों को विशेष रूप से मैं कहता हूँ, इस वचन को जरा देखिए, चेले आनंद से और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते रहे। क्या ये मुमकिन है? इन दिनों में क्या ये मुमकिन है? आज के दिन क्या ये मेरे लिए मुमकिन है? एक और बात मैं आपको बिना बताए नहीं रह सकता। पिछले वचन को जरा देखिए। तब वे उनके सामने अपने पांवों की धूल झाड़ कर इकुनियुम कुछ गए। क्या बात है यहां पर। देखिए, उपद्रव के कारण, विरुद्ध के कारण वे बहुत ही आनंद हैं। उपद्रव के बीच में, विरुद्ध के विरोध में, परेशानी के बीच में आनंद कैसे रह सकते हैं? परमेश्वर के नाम से कहता हूं, विषय यह है कि अभिषेक, anointing of the Holy Spirit, वचन कहता है चेले आनंद से और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते रहे। हजारों मुश्किलें आ सकती हैं, हजारों लोग आपके विरुद्ध में खड़े हो सकते हैं, धंधे करने वाले, व्यापार करने वाले, सेवकाई करने वाले, पढ़ने वाले लोग, घर में कोई भी समस्या आ सकती है, आ रहे होंगे। पर एक बात मैं आपको बता दूं, इस समस्या के बीच में आपको आनंद से रहना सीखना चाहिए। कैसे हो सकता है ब्रदर, कैसे मुझे ऐसा रह सकता हूं मैं, बताइए।
मैं कहता हूं आत्मा के वर, आत्मा के सामर्थ्य, आत्मा से भरे अभिषेक को परमेश्वर से मांगिए। आत्मा में भरकर प्रार्थना कीजिए। अभी आप प्रार्थना में भरकर जब आप प्रार्थना करोगे तो एक असीम संतोष आपके अंदर भरने लगेगा, एक आनंद का भाग्य आपके अंदर आ जाएगा। तब चिंताएं, सभी प्रकार के आंसुएं आपकी जिंदगी से हट जाएंगे। परमेश्वर का अनुग्रह आपको संभालते रहेगा। आज यही परमेश्वर ने मेरे हृदय में यह वचन आपको बताने के लिए कहा। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, जो TAMIL जानते हैं, TAMIL लोगों के साथ इसे बांटिए। जो हिंदी जानते हैं, हिंदी बोलने वाले अपने सभी मित्रों को यह संदेश बांटिए ताकि दैविक शांति को पाते रहें। ठीक है, प्रार्थना करते हैं। हमारे पवित्र परमेश्वर यीशु के नाम से विरुद्ध के बीच में, समस्याओं के बीच में, सभी प्रकार की मुश्किलों के बीच में भी आनंद से रहना तेरी इच्छा है। तेरे बच्चों को जो ऐसा देखकर तू धैर्य से भरपूर कर, सभी प्रकार के बंधनों को यीशु के नाम से मैं तोड़ डालता हूं। हालेलुया। प्रभु में सदा आनंदित रहने के लिए हमारी सहायता कर। सदा गंभीर भरी आवाज हमारे घरों में, स्तुति आराधना की आत्मा हमारे घरों में यीशु के नाम से भरता रहे। तेरे बच्चों को धैर्य से भरपूर कर। इस दिन को मैं कैसे सामना करने वाला हूं, ऐसा सोचने वाले लोगों को मेरा प्रभु समस्याओं के बीच में उसका विरोध करके आनंद से भरपूर करने वाला है। तेरा धन्यवाद हो, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन। आज जो आशीष आपने पाया है, अपनी सलाहों को, अपनी गवाहियों को, अपनी सलाह भी आप मुझे भेज सकते हो। परमेश्वर नाम की महिमा हो। आपके प्रार्थना की विनतियां जो हैं व्हाट्सएप के द्वारा, ईमेल के द्वारा आप मुझे भेज सकते हो। हिंदी भाषा बोलने वाले लोग कृपया अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने कलीसिया के लोगों को, सभी लोगों को भेजकर उन्हें उत्साह से भरिए। गॉड ब्लेस you. फिर मिलेंगे।
प्रिय भाइयों और बहनों, आशा करते हैं कि यह संदेश आपके लिए आशीष का कारण बना होगा। और ऐसे संदेशों को सुनकर आशीष पाने के लिए JesusMeets Ministries नामक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रार्थनाओं और सलाह के लिए हमें संपर्क करें। हमारा फ़ोन नंबर नौ आठ चार एक दो पाँच दो आठ तीन छः और सात दो नौ नौ पाँच चार छः तीन छः तीन। Email gpsrobinson@hotmail.com। परमेश्वर आपको आशीष दे।